फिलाल टॉप एंड पे निकल रही है उससे पहले दोनों की आवाज सुना देता हूं कमपेर कर लो आप लोग तो यह गारी आप देख सकते हो एकदम न्यू है यह भी अब स्टार्ट करते हम अपनी करिज्मा दोनों की आवाज एकदम सेम लग रही है यहाँ पे दो तीन चीजे यहाँ पे आपको अलग देखने को मिलेंगी यह जो है SOSC है यह है DOSC Dual Overhead Camps इसकी वजह से गाड़ी का जो पावर नहीं जादा देखने को मिलता है अगर स्पेक की बात करूँ तो इसमें 25 PS है इसमें आपको मिलती है 19 PS तो चलिए इस द्रैक को करते हैं हमारे साथ में प्रकाश भाई प्रकाश भाई के साथ यह हम लोग परफॉर्मेंस करने जा रहे हैं और देखते क्या रिजल्ट निगल क्या आता है सीधे मिलते आपसे अगरे स्टैक करेंगे तो बात चलाएंगे हम आरवन 5S देखते हैं क्या होता है रिजल्ट बाकी करिदमा अपने साथ में खड़ी है अब इन दोनों को हम लोग भागाने वाले तो पहले आरवन 5 अपन चला रहे हैं एक्जम आरभाई चला रहे हैं प्रकाश भाई तो आरव जो प्रकाश प्रकाश निकलिया था राव फाई नहीं है और वाई पर थिचे तो रिजल्ट आपने तो यहां पे अगरी बाजी अरे अरोन भाइट के तो धागे खुल गए वो देखो किती ही आगे चलते चले गए औरे भाई सहाब इंपोसिबल देखते हैं अभी फिलाज टॉपेंड पे निकल रही है टॉपेंड 147 जा चुकी है 148 इस्टेल करिजमा आगे है इस्टेल करिजमा बहुत आगे है ओ भाई सहाब ना कितना लंबा बहाने के बाद भी आर्वन फाइव नहीं निकल पाई डाट मीन्स करिजमा में बहुत ही भैतरीन पावर दे रखी है आप लोगों को नजर आ रहा होगा सेन बहुत गजब भागी है तो मुझे लगता है बहुत ज्यादा लंबा खीचेंगे ना तभी आप आपाएगी नहीं तो नहीं आप आपाएगी लिमिटर नहीं मारता है ना इस में मारता ही नहीं यह 148 पर पहुंची थी लिमिटर मारा था ना मैं बता रहा हूं कि अगर थोड़ा और खीशते मतलब उतना और खीशते तब जाके हो सकता है निकल जाए तो चलिए राइडर चेंज करते हैं क्योंकि प्रकाश भाई का में मेरा ज्यादा है कितना है भाई आपका वेट मेरा 89 है इस समय तो अल्मोस्त में 9 kg हैवी हूं प्रकाश भाई से अब देखते हैं हम चलाएंगे इसको तो क्या रिजल्ट निकल के आता है तीन होन ठीक है तीन हाई सहाव करिज्मा निकलती जा रही है करिज्मा बहुत पीछे रहे गई है आरवन फाइफ वहाई सहाव दमाथा पेल दिया करिज्मा ने पेल दिया पेल दिया बहुत पूरा पेल दिया लिमिटर वन फॉटी एट पेल पेल दिया लिमिटर आ रहा है लेकिन इस्टिल यामा बहुत ज्यादा पीछे है अगर मैं इस पेल लिमिटर देता भी रहूंगा तो यामा को कम से कम दो मिनट तो लगी जाएंगे निकलने के लिए तो मेरे एसाब से भाई जानदार यहाँ पे आपको रिजल्ट देखने को मिल रहे हैं करिज्मा की तरफ से और भाई यही तो चाहिए था लोगों को करिज्मा ने भाई एक की तो कहानी लगा दिया है अब बचा है कौन अब बचा है RS200 उसका भी हम आपके लिए जल्दी लेके आएंगे वीडियो तो देख सकते हैं आप लोग ने रिजल्ट बढ़िया सा देखी लिया है हमने बगाई इन दोनों गाड़ी को और दोनों गाड़ी अपने में ही बैस है भागी भी बढ़िया है लेकिन यहाँ पे करिज्मा ने बहुत ही अच्छा काम किया और बहुत ही अच्छी चीज करती है performance में बागी बहुत सारी चीजें दोनों गाड़ी इंको अपने में ही खास बनाती है हीरो ने पहली बार ऐसी बाइक निकाली है तो भाई एक तो एक नंबर कहना पड़ेगा इनके लिए कि बहुत ही बढ़िया काम किया है और दूसरा आरवन 5 तो आपको पता ही है य कुनों गारी अपने में बढ़िया है बागी आपके ऊपर है आपको क्या लेना यह सब्जेक्टिव चीज है आपको यह पसंद आएगी तो आप इसके साथ चाहिए यह भी बढ़िया है आपको यह पसंद आएगी आप इसके साथ भी जा सकते हैं तो चलिए इस वीडियो को खतम करते हैं मिलते हैं नेक्स फ्लॉग में तिल दिन राइट से शेफ हलमेट में शाप पहन के राइट करिए मस्तरी से विए बाइब